दोस्तों animal का आने वाला सीक्वल जिसका नाम एनिमल पार्क रखा गया है, पर दोस्तों इसका नाम एनिमल पार्क क्यों रखा, इसके पीछे क्या रीजन है, जानने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। और जोया रियाज नकली विजय की तरफ है या फिर असली विजय की तरफ है, क्योंकि animal के पोस्ट क्रेडिट सीन में ये दिखाया गया है कि जोया प्रेग्नेंट है। और तो दोस्तों एक और ब्रेकडाउन और एनालिसिस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग animal के पोस्ट क्रेडिट सीन को एनालिसिस करेंगे और एनिमल पार्क की स्टोरी प्रेडिक्ट करेंगे, जैसे कि बॉबी देओल का अबरार वाला कैरेक्टर एनिमल पार्क में दिखेगा या फिर animal में ही उसका खेल खत्म हो चुका है, और animal के स्टार्टिंग वाले इस सीन का क्या मतलब है और ये बूढ़ा रणवीर कौन है। दोस्तों इन सब सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में जानने को मिलेंगे। तो दोस्तों संदीप रेड्डी वांगा ने एक इंटरव्यू में कहा था कि animal का सीक्वल यानी कि एनिमल पार्क animal मूवी से भी ज्यादा डार्क होगा। मतलब animal में हमने जितना भी खून खराबा देखा वो तो बस एक ट्रेलर था, असली ब्लड शेड तो एनिमल पार्क में होगा। और शायद इसीलिए एनिमल पार्क का लोगो रेड है, ताकि इसके नाम से ही पता चल जाए कि ये मूवी कितनी ब्लड शेड से भरी है। और नाम के बारे में हम थोड़ा डिप में आगे जानेंगे। तो दोस्तों animal मूवी में बलवीर सिंह को गोली लगने के बाद उसका बेटा यानी कि विजय ने प्रॉमिस किया कि जितने भी पापा पे गोली चलाई अपने हाथों से उसका गला काटूंगा, और विजय ने जैसा बोला वैसा ही किया, अबरार को ब्रूटली मार दिया। पर दोस्तों विजय को ऐसा लगा कि उसने अबरार को मारकर अपना बदला ले लिया है और जंग को खत्म कर दिया है। पर दोस्तों विजय को ये नहीं पता कि असली जंग तो उसने अबरार और असरार को मारकर शुरू कर दी है, जिसका नमूना हम animal के पोस्ट क्रेडिट सीन में देख चुके हैं। तो दोस्तों संदीप रेड्डी वांगा ने animal के सीक्वल का नाम एनिमल पार्क क्यों रखा, तो इसके पीछे काफी बड़ा रीजन है। जैसे कि animal मूवी में विजय अपने पिता के प्यार के लिए बहुत ज्यादा तरसता है, जो उसे कभी नहीं मिला, जिसकी वजह से वो एक साइकोपैथ में बदल जाता है और अपने पिता और फैमिली के लिए उसका जुनून और भी बढ़ जाता है और एक क्रिमिनल भी बन जाता है। जैसे कि आपने animal में रणवीर का नूड सेंस तो देखा होगा। तो दोस्तों इन सब चीजों का यह मतलब है कि animal में सिर्फ विजय ही ऐसा कैरेक्टर था जो animal जैसा बिहेव करता था, पर animal के सीक्वल में मल्टीपल animal होंगे, यानी कि विजय के अलावा ऐसे और भी कैरेक्टर होंगे जो विजय से भी ज्यादा खतरनाक होंगे, मतलब animal ही animal होंगे। और दोस्तों इसीलिए वांगा सर ने एनिमल पार्क नाम रखा है, यानी कि एक ऐसा पार्क जिसमें सब animals है। भाई मूवी का नाम ही मूवी की कहानी बताता है। तो दोस्तों animal के एंडिंग सीन में ये विजय जैसा दिखने वाला कैरेक्टर कौन है, और ये तो आपको ही पता है कि बलवीर सिंह को मारने के लिए अबरार ने एक प्लान बनाया था, जिसमें उन्होंने अबरार के छोटे भाई अजीत की सर्जरी करके विजय जैसा बनाया ताकि असली विजय की जगह नकली विजय जाकर बलबीर सिंह को मार सके। पर दोस्तों जोया रियाज ने ये सारा प्लान विजय को बता दिया और सब कुछ चेंज हो गया। और दोस्तों विजय का क्लोन यानी कि अजीत, वो तो अभी जिंदा है ना, तो वही अजीत हमें एंडिंग सीन में दिखाई दिया और विजय के दो आदमियों को ब्रूटली मार देता है। तो दोस्तों इससे पता चलता है कि असली कहानी तो अब शुरू हुई है, यानी कि असली खून खराबा तो अब एनिमल पार्क में होगा, क्योंकि विलन का मिशन पहले सिर्फ बलवीर सिंह को मारकर सो स्टील इंडस्ट्री को बर्बाद करना था, पर अब अजीत अपने पिता और दोनों भाइयों का बदला लेगा, यानी कि बदले की आग अब दो गुना बढ़ चुकी है। और दोस्तों बॉबी देओल के अबरार वाले कैरेक्टर का क्या क्या अबरार का सिर्फ इतना ही रोल था? तो भाई मुझे नहीं लगता कि बॉबी देओल का रोल animal में खत्म हो जाएगा। एनिमल पार्क में भी बॉबी देओल नजर आ सकते हैं, क्योंकि देखो अबरार के बारे में हमें सिर्फ इतना ही बताया गया कि अबरार के पिता ने उसके सामने खुद को आग लगा ली थी, फिर इसके बाद अबरार की आवाज चली जाती है, बस हमें इतना ही बताया गया है। यानी कि एनिमल पार्क में एनिमल के कैरेक्टर को थोड़ा और डीप में एक्सप्लेन किया जाएगा। भाई भले ही अबरार मर गया है पर उसकी पास्ट वाली कहानी तो दिखाई जा सकती है। और अगर संदीप रेड्डी वांगा ने एनिमल के कैरेक्टर को बहुत स्क्रीन प्ले दिया है तो इसके पीछे कोई ना कोई तो रीजन जरूर होगा। और एनिमल पार्क में इसके अलावा एक और कहानी होगी जो कहानी Animal Movie में विजय के दादाजी ने सुनाई थी। दरअसल उन्होंने बताया कि उन दोनों भाई ने मिलकर स्वस्तिक स्टील कंपनी शुरू की थी, जिसमें अबरार के पिता की नीयत खराब होने की वजह से विजय के दादाजी ने अबरार के पिता को बाहर निकाल दिया था। फिर इसके बाद अबरार के पिता ने खुद को आग लगाकर मार दिया था, पर उसके पहले उसने कई सारी शादियां भी की थी और उसके कई सारे बच्चे भी थे। तो दोस्तों ये जो कहानी विजय के दादाजी ने सुनाई, ये कहानी हमें एनिमल पार्क में ज्यादा डीप में जानने को मिलेगी। फिर जाके असली विजय और नकली विजय की कहानी शुरू होगी, या फिर एनिमल की तरह ही बीच बीच में हमें बैक स्टोरीज देखने को मिलेंगी। और हमें ये भी देखने को मिलेगा कि जोया रियाज नकली विजय की तरफ है या फिर असली विजय की तरफ है, क्योंकि एंडिंग सीन में ये दिखाया जाता है कि जोया प्रेग्नेंट है तो उसके पेट में बच्चा किसका है, विजय का है या फिर अजीज का है, तो ये डिसाइड करेगा कि जोया किसकी तरफ है। बाकी संदीप रेड्डी वांगा इस सीक्वल को कैसे बनाते हैं ये तो हमें एनिमल पार्क आने के बाद ही पता चलेगा। दोस्तों अगर आपको ये डिटेल और एनालिसिस पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना। तब तक टेक केयर और बाय।